Hello guys, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Avita canvas 2 in 1 के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता होगा, पिछले वाली वीडियो में मैंने इसका अनबॉक्सिंग दिखाया था और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके रिव्यू के बारे में, जैसे इसमें क्या क्या फ्यूचर हैं और इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, ये सब इस वीडियो में आज आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको इसके बारे में और भी डिटेल चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। सो गाइज, उससे पहले मेरा नाम जान लीजिए, मैं हूं दयालु, आप देख रहे हैं Dayalu best technical YouTube channel. So guys, अगर चैनल में नए हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल को प्रेस करके ऑल में रख दीजिए। चलिए आज का विनर देख लेते हैं। जैसे साइड स्क्रीन शो में आप देख रहे होंगे, यहाँ पे कम्मू सामंत UK03 वाले हैं और ये यहाँ पे स्टेटस डालते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। इनसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने चैनल में परमानेंट जो है वीडियो को अपलोड करें ताकि लोग आपसे चैनल से जुड़ेंगे और काफ़ी अच्छा, आजकल आपको पता है शॉर्ट्स वीडियो बहुत जल्दी वायरल होता है, बहुत अच्छा कर रहे हैं। और साथ ही साथ एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कम्मू सामंत UK03 वालों से, क्योंकि आप जब भी अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करते हो तो डेली का एक वीडियो ज़रूर अपलोड करें या फिर 2 दिन में एक वीडियो ज़रूर अपलोड करें, ताकि इससे आपके चैनल को ग्रो देखने को मिलेगा, साथ ही साथ चैनल भी आपका ग्रो होगा। चलिए हम आज की इस वीडियो में आप लोगों को बता दें, बहुत से ऐसे लोग हैं जो मेरी वीडियो को उठा के और डायरेक्टली ना ही कुछ आधा ना ही कुछ थंबनेल, पूरी की पूरी वीडियो और थंबनेल सहित उठा के अपने चैनल पे डाल रहे हैं। जैसे कि आप साइड स्क्रीन शो में देख रहे हैं, इनका चैनल का नेम भी देख रहे होंगे और साथ साथ इनके चैनल में मेरी वीडियो भी देख रहे होंगे। सो गाइस, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। चलिए हम आज की इस वीडियो में जो टॉपिक है हमारा उस पर बात कर लेते हैं। जैसे कि Avita Cosmos 2 in 1, आज इसके रिव्यू की बात करते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है 2 या 3 दिन से मैं इसको कंटिन्यू चला रहा हूं और साथ ही साथ हम इसकी आज आपको रिव्यू बताने वाले हैं। ये देख सकते हैं, ये है हमारे पास avita का लैपटॉप। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसकी अगर मटेरियल की बात करें तो यहाँ पे आपको पूरा का पूरा प्लास्टिक में दिया जाता है और साथ ही साथ जो इसकी कीबोर्ड है यहाँ पे आपको जो है क्लॉथ का यहाँ पे फिनिशिंग दिया जाता है। और अंदर की साइड में जो इसकी कीपैड है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये पूरी प्लास्टिक में दी गई है। और इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो गाइज उतना अच्छा नहीं बोलूँगा, फिर भी ठीक ठाक है। जिस तरह से इसकी प्राइस रेंज है उस हिसाब से ये सही है। आप इसको इजीली यहाँ से साइड से इसको खोल के ऐसे आप यहाँ पे डिटैच रख सकते हैं और रखने के बाद इसे आप डिटैच भी कर सकते हैं। यहाँ से इजीली आपको हल्का सा प्रेस ऊपर को करना है और ये टैबलेट अलग हो जाता है। इसको टैबलेट नहीं बोलेंगे, इसको एक लैपटॉप बोलेंगे, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं कि इसे टैबलेट बोलते हैं। ये एक टैबलेट नहीं है और ये एक लैपटॉप है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसमें विंडो 10 है और ये टच स्क्रीन पे भी काम करता है और कीबोर्ड से भी ये काम करता है। अगर इस साइड की बात करें तो यहाँ 3.5 mm का जैक देखने को मिल जाता है और साथ ही साथ आपको इधर पे एक चार्जिंग पोर्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और इधर पे आपको एक USB type का पोर्ट देखने को मिल जाता है। इधर पे आपको एक पावर बटन का और 3.5 mm जैक देखने को मिल जाता है और यहाँ पे HDMI का पोर्ट देखने को मिल जाता है और साथ ही साथ इधर पे आपको एक मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी दिया जाता है। अगर गाइस इसकी राइट साइड की बात करें तो राइट साइड में आपको एक यहाँ पे स्पीकर देखने को मिल जाएगा जिसकी वॉल्यूम काफ़ी ठीक ठाक है। अगर आगे की कैमरे की बात करें तो यहाँ पे आपको फ्रंट कैमरा दिया जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं आपका फ्रंट कैमरा दिया जाता है और साथ ही साथ अगर बैक की बात करें तो यहाँ पे आपको बैक साइड में भी इसका कैमरा दिया जाता है। अगर इसकी टच की बात करें तो गाइस टच काफ़ी अच्छा काम करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे टच काफ़ी अच्छा काम करता है। मैं इसे 3 दिन से यहाँ कंटिन्यू इसको यूज कर रहा हूँ। 3 दिन का ये मेरा एक्सपीरियंस है खुद का। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी इजीली ये काम करता है। अब गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप इसमें कुछ भी कर सकते हैं। जैसे कि बहुत से लोग बोल रहे थे कि इसमें हम वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं या फिर हम फ़ोटो एडिटिंग कर सकते हैं। सो गाइज आपको सिंपल सीधी सी बात बताऊं तो आप इस पर फ़ोटो एडिटिंग कर सकते हैं। इसमें हाई सॉफ्टवेयर आपको काम नहीं करेगा, क्योंकि अगर इसमें हाई सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड करेंगे तो क्या पता ये हैंग भी हो सकता है। क्योंकि मैंने अभी यहाँ पे प्रैक्टिस नहीं किया है। आप देख रहे होंगे यहाँ पे वीडियो एडिटिंग के लिए मैंने काइनमास्टर यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ है और आपको नेक्स्ट वीडियो में भी इसमें बताऊंगा कि इसमें आप एंड्रॉयड एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है ये जो आपको काइनमास्टर दिख रहा है ये एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन है और ये यहाँ इजीली इसमें यूज भी होता है। आपको मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा इसलिए। और आज की जो बात कर लेते हैं, अगर यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे एक मेन्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मेन्यू का ऑप्शन देखने के बाद यहाँ पे एक आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप अपनी जो इस लैपटॉप की सेटिंग है यहाँ से A to Z setting आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आपको यहाँ पे जो भी चेंजेस करना है या फिर जो भी सेटिंग आपको यहाँ पे देखनी है वो पूरी की पूरी सेटिंग आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ आप यहाँ पे आपको पावर ऑफ और पावर ऑन का यहाँ पे बटन और अंदर टच में भी यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पे अपना जो लैपटॉप है उसे स्विच ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ पे शट डाउन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये ईजिली स्विच ऑफ या फिर बंद हो जाएगा। अगर गाइस इसके ऐप की बात करें तो यहाँ पे आपको ऑफिस देखने को मिल जाएगा, साथ ही साथ आपको यहाँ पे अलार्म क्लॉक देखने को मिल जाएगा और कैलेंडर देखने को मिल जाएगा, कैलकुलेटर देखने को मिल जाएगा, कैमरा का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ इसमें एक्सेल भी आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे फीडबैक हुक का भी यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। और ये क्रोम गाइज आपको इस पर नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने इसे डाउनलोड किया हुआ है। और आपको यहाँ पे म्यूजिक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, मेल का मिल जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और इस तरह से अगर बात करें तो इसमें काफ़ी सिस्टम देखने को मिल जाता है। अगर गाइज आप भी अगर लेना चाह रहे हैं तो इस बजट में ये आपके लिए काफ़ी अच्छा बेस्ट रहेगा। ये मेरा लेने का मकसद यही है कि मैंने इसे सिर्फ यूट्यूब पर्पज़ से लिया हुआ है और ना ही इसमें वीडियो एडिटिंग के लिए लिया गया है, ना ही इसमें फ़ोटो एडिटिंग के लिए लिया गया है। ये ओनली यहाँ पे वीडियो देखने के लिए लिया गया है। आप इसको अगर वीडियो के लिए यूज़ करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा। साथ ही साथ अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट के लिए ये काफ़ी अच्छा रहेगा। जैसे आप लोगों को पता है आजकल ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, ऑनलाइन क्लासेस के लिए ये काफ़ी बेस्ट है। आपको इस प्राइस रेंज में इससे बढ़िया आपको कोई भी लैपटॉप मिलने वाला नहीं है, क्योंकि इसमें 4 GB RAM और 64 GB रोम के साथ ही आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ आप इसकी जो इंटरनल मेमोरी है उसको एक्सपेंड भी कर सकते हो, यानी कि उसको बढ़ा सकते हो। और साथ ही साथ आप इसमें जो है स्टूडेंट वगैरह जो काम होते हैं उनके आप इजीली यहाँ पे कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसमें आपको एक जूम का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें मीट now, जिसमें आपको ऑनलाइन वीडियो कॉलिंग के ज़रिए जैसे बात करनी है तो वहाँ पे बहुत सारे लोग जुड़ते हैं और उनमें वीडियो कॉलिंग होती है। उस हिसाब से यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऑप्शन आपको दिया गया है। यहाँ पे मीट now पे क्लिक करके आप अपनी मीटिंग को भी यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइज I hope इसके बारे में अगर आपको अदर जानकारी चाहिए तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर भी आपको एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिससे कि आप उस वीडियो को देख सकेंगे और उसका सोल्यूशन आपको उस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। I hope guys, फिर मिलता हूँ ऐसे टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में।